Hello friends, welcome back to my channel आज मैं लेकर आई हूँ वेस्ट हैंगिंग भनन जिसे हम हैंगिंग पॉट में बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं, ग्रोट कर सकते हैं और बिग्नर्स के लिए तो बहुत ही इसी तू ग्रोट है और इसे बहुत ही कम केर की ज़ुरत होती है तो चलिए वन बाई वन देखते हैं कौन-कौन से best hanging plant है तो ये है फर्न, फर्न एक permanent plant है जिसे sunlight की बहुत ज़्यादा ज़रुत नहीं है इसे shade area में रखते हैं और number two पे है ये succulent plant जो बहुत ही सुंदर plant है ये भी permanent plant है इसमें बहुत सुंदर-सुंदर flowers भी आते हैं purple color में तो ये भी best hanging plant है और इसे बहुत ही कम केर की जोरत है एक बार लगा दीजिए और बस भूल जाएए पानी भी इसे बहुत कम देना होता है बहुत ही सुंदर लगता है ये hanging pot में ये भी एक succulent variety है जिसकी पतियों में ही रेसे होते हैं और ये बहुत सुंदर succulent plant है जो hanging pot में अच् इसका नाम बेबी संरोज इसलिए है कि जब संराइज होते हैं तो ये flower खिलते हैं और sun set होने पर ये flower मुर्जा जाते हैं तो ये भी hanging pot में बहुत अच्छा दिखता है और best hanging flower है तो आप इसे लगा सकते हैं अपने garden में तो देख सकते हैं ये कितने अच्छे से बंच में चा सारे plant beginners के लिए best है और बहुत ही कम केर की जूरत होती है इनकी cutting भी बहुत ही आसानी से लग जाती है और ये है पैंजी जो अलग-अलग colors में आती है मेरे पास white और yellow में है ये भी hanging pot के लिए perfect है और ये बहुत अच्छे से पूरे hanging pot को cover कर लेता है और बहुत सारे flower एक साथ अभी इसका सिजन सिम्ला में खतम हो रहा है और ये अभी कम दिख रहे है और ये बहुत ज्यादा flower में आते है तो different different colors में पैंजी आते है ये white पैंजी है बहुत ही सुंदर लगता है ये hanging pot में तो आप इसे भी लगा सकते है अपने hanging pot में और ये है वेरिगेटेट टर्टल जिसकी cutting already मैंने दिखाई हुई है जिसे हम पानी में भी और मेटी में भी बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं और आप देख सकते हैं ये कितने नीचे तक गया हुआ है काफी लंबा जाता है ये टर्टल वाइन और इसे hanging pot में बहुत ही असानी से हम लगा सकते हैं ये पूर कर सकते हैं और ये हैं वंडर जियो जिसे हम hanging pot में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं और इन्हें बहुत कम पानी की जूरत होती है जट प्लांट भी है और ये कार्निशन है जो अलग-अलग colors में आते हैं इनका सिजन भी खतम होने को है इस तरीके सी सुखे लग रहे हैं जिरेनियम हैंगिंग जिरेनियम जो डिफरेंट colors में आते हैं विराइटी में आते हैं ये भी बहुत सुन्दर हैंगिंग पॉट के लिए प्लांट है पूरे पॉट को ये कवर कर लेता है इसकी cutting और प्रोनिंग हमें करती रहने होती है और ये है पिटूनिया फ्लावर जो अब हम लगाएंगे सितंबर में और ये सर्जियों में बहुत अच्छे से खिलेंगे और वैसे तो शिम्ला में ये सालों बर देखने को मिल जाते हैं क्योंकि हां ठंड होती है तो ये सारे पिटूनिया फ्लावर सी है जो अलग-अलग colors में है वेरिगेटिट पिटूनिया इनकी कटिंग भी हम लगा सकते हैं बहुत ही सुंदर हैंगिंग पॉट के लिए होता है ये परफिक्ट हैंगिंग पॉट के लिए फ्लावर है और ये है सेकलन्ट प्लांट की ही विराइटी जिसको अलरड़ी मैंने आपको दिखाया हुआ है बहुत ही सुंदर और बेस्ट hanging pot के लिए ये है इसके flowers भी बहुत प्यारे आते हैं इसके भी care बहुत ज़्यादा नहीं करनी होती है और ये भी आपने पहले भी देखा हुआ है इसे हम छोटे-चोटे pots में भी लगा देते हैं hanging pot में भी लगा सकते हैं ये देखिए इसमें प्यारा फ्लावर इसमें आया हुआ है वाइट सा और ये है वंडर जीओ ये भी hanging pot के लिए perfect होता है इसमें पानी थोड़ा सा हमें कम देना होता है और ये हमेशा सालो भर चलता है पर्मारेंट फ्लावर है इसकी पतियां भी बहुत है सुंदर होती है और ये सारे प्लावर को हम पानी में और मिटी दोनों में ही अच्छे से ग्रो कर सकते हैं तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी वाटर प्लावर ये है विगुनिया फ्लावर जो हैंगिंग पॉट के लिए ये परफेक्ट है और ये विंटर फ्लावर है बट शिमला में जैसा कि मैंने का है सालो भर आपको देखने को मिल जाएंगे और ये भी बहुत सुंदर फ्लावर होते हैं डिफरेंट कलर्स में होते हैं तो इन्ने भी हम असानी से अपने हेंंग पॉट में लगा सकते हैं जैनियम फ्लावर, इसकी अलग अलग वराइटी और कलर सोती है देखिये लग का सुंदर लग रहा है ऌर इसे भी हेंगिंग पॉट में आसानी सी लगाया जा सकता है इसकी cutting भी बहुत ही आसानी से लग जाती है ये है jet plant की विराइटी जिसकी पतियां अभी ठंड की वज़़ से और मुइस्टर की वज़़ से जढ चुकी है और फिर धीरे धीरे ये वापस से आ जाती है और घनी हो जाती है तो ये सारे मेरे hanging pot के plant है ये है spider plant ये भी बहुत सुंदर लगता है hanging pot में वैसे तो इसे किसी भी pot में लगा दीजिए उसकी खुबसूरती बढ़ जाती है और ये baby sun rose को भी मैंने इसमें लगाया हुआ है और ये है dianthus ये भी है hanging pot के लिए best option और ये भी different colors में आते हैं और ये permanent flower है इनकी cutting भी easily लग जाती है तो ये भी hanging pot को पुरी तरह से cover कर लेते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं ये सालो बर चल जाते हैं तो इसे भी आप लगा सकते हैं ये है फर्न जो मैंने लगाया हुआ है तीपोट में और ये भी पूरे टीपोट को देखिए कैसे cover कर लिया है तो ये भी बहुत अच्छा option है hanging pot के लिए और ये है wonder Jew जो hanging pot के लिए perfect है और ये काफी अच्छे से पूरे hanging pot को cover कर लेते हैं और नीचे तक ये hang हो जाते हैं और इन्हें धूप में रखना चाहिए डिरेक्ट सनलाइट इन्हें चाहिए होती है बहुत ही सुन्दर और साइनिंग लिप्स होते हैं और ये है कार्नेशन ये भी hanging pot के लिए perfect है permanent flower है, शालो बर टिका रहता है और ये सारे मेरे collection थे hanging pot के लिए जो beginners के लिए बहुत ही easy to maintain है grow है और ये कहीं भी आसानी से मिल जाते हैं इनकी cutting भी अगर मिल जाए तो इसे हम लगा सकते हैं तो ये थी मेरे best hanging plant collections उमीद है आपको ये पसंद आई होगी तो मिलते हैं next video में so thanks for watching